नमस्कार दोस्तों, Technology Keeda चैनल के अंदर आप लोगों का फिर से स्वागत है। और आज मैं आप लोगों को इस video में बताऊंगा दोस्तों कि आप लोग ईमेल का जो कंफर्मेशन लिंक है वो आप लोग कैसे जनरेट करें। तो Identity आप लोगों ने ऐड कर ली है और आप लोग जो है ईमेल का कंफर्मेशन लिंक जो है वो ऐड करना चाहते हैं तो एरियाज़ में जाइए और यहाँ पर आप लोगों को डिफ़ॉल्ट में मिलता है सब कुछ, ऐसे बात नहीं है कि नहीं मिलता है, बस उनको लिंकिंग करने की ज़रूरत आप लोगों को होती है। तो पेजेस में जाकर अकाउंट में जाइए और यहाँ पर जब आप लोग रजिस्टर करते हैं उसी दौरान आप लोगों को ईमेल का कंफर्मेशन लिंक जो है वो भेज दिया जाता है। तो आप देखिए register dot C S H T M L जो है वो ये फाइल है आप लोगों के पास और इसकी सी एस फाइल जब आप लोग ओपन करके देखेंगे तो उसमें आप लोगों को एक टोकन जनरेट होता है। यहाँ पर देखिए जब मैं पोस्ट करता हूँ डाटा, ऑन पोस्ट पर वो चीज़ें आएंगी। जब मैं क्लिक कर दूंगा रजिस्टर बटन पे तो ये ऑन पोस्ट मेथड कॉल होता है। ऑन पोस्ट मेथड होने के बाद में एक यूज़र जो है वो डाटाबेस में डल जाता है, ठीक है। एक यूज़र डलने के बाद में क्या होता है, ये देखिए कोड जो है वो ईमेल के लिए जनरेट होता है। अब मैं दोबारा से आप लोगों को दिखाता हूँ, ये देखिए await user manager dot generate email confirmation token, ये टोकन जो है वो जनरेट होता है <clears throat> और web encoder dot web encode से ये एनकोड भी होता है और जो कॉल बैक यूआरएल है वो इसका ये रहता है अकाउंट कंफर्मेशन ईमेल, कंफर्म भी किया जाता है ईमेल। ये भी आप लोगों के पास एक पेज है जो कि मैं दिखा दूंगा आप लोगों को कि वहां पर जाकर ये कंफर्मेशन लिंक जो है आप लोगों को मिलता है, ठीक है। वो बात हमारी यहाँ पर होती है, हम लोगों को ये चीज़ें नहीं करनी, हम लोगों को कुछ भी नहीं यहाँ पर टच करना। हम लोगों को क्या करना है वो मैं बता देता हूँ। जब आप लोग रजिस्टर करते हैं तो ये जो मेल है email sender dot send email async, ये मेथड जो है वो कॉल होता है, ठीक है। अब आप लोगों का देखना होगा कि सेंडर सेंड ईमेल एसिंक है कहाँ पर। यहाँ पर आप लोगों को जो इनपुट आप लोगों ने मेल ईमेल किया है उसी मेल पर आप लोगों के पास एक कंफर्मेशन का लिंक जो है वो चला जाता है और उसके बाद में आप लोग जो है उस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप लोगों की मेल कंफर्म्ड हो जाती है कि यस आप लोगों ने ही मेल जो है वो सही एंटर की है। अब हम लोग यहाँ पर जाते हैं, गो टू डेफिनेशन पर क्लिक करते हैं। जैसे हम लोग ये करते हैं तो हमारे पास एक इंटरफेस ओपन हो जाता है और इसमें हमारे पास एक मेथड है सेंड ईमेल एसिंक। इसमें आप लोगों को ईमेल देनी है, सब्जेक्ट देना है और एचटीएमएल मैसेज जो है वो पास करना है। आप लोग समझ गए होंगे कि ये मैसेज जो है वो कहाँ पर जाता है। ये एक इंटरफेस के पास जाता है, यानी कि डिपेंडेंसी इंजेक्शन यहाँ पर अप्लाई किया गया है और आई ईमेल सेंडर के द्वारा किया गया है। ये यहाँ पर आप लोगों के पास अप्लाई होना चाहिए। अब हम लोग क्या करते हैं, जैसा कि मैंने कहा कि ये जो है वो उस इंटरफेस के पास जाता है। जब भी कोई इंटरफेस बनता है डिपेंडेंसी इंजेक्शन के अंदर तो उसकी एक रिपोजिटरी ज़रूर बनानी चाहिए। तो हम लोगों ने एक क्लास बनाई है, मैं बता देता हूँ आप लोगों को। किसी भी फोल्डर के अंदर आप लोग क्लास बना लीजिए। ये देखिए मैंने जो है मॉडल फोल्डर के अंदर एक क्लास बनाई है जिसका नाम है सेंड मेल। आप लोगों को ये क्लास बनानी है, जस्ट राइट क्लिक कीजिए और सेंड मेल बना लीजिए।
और उस सेंड मेल को किससे इंप्लीमेंट की कर लीजिए, आई ईमेल सेंडर से, जो अभी अभी मैंने आप लोगों को दिखाई थी ये इंटरफेस, जैसा कि अभी मैं दोबारा दिखा देता हूँ आप लोगों को। राइट क्लिक करता हूँ, गो टू डेफिनेशन पर जाता हूँ, ये देखिए आई ईमेल सेंडर जो है वो एक इंटरफेस है। तो हम लोगों ने जो क्लास बनाई है मॉडल फोल्डर के अंदर सेंड मेल, वो किससे इंप्लीमेंट कर ली, आई ईमेल सेंडर से इंप्लीमेंट मैंने कर ली है। और अगर आप लोगों को इंप्लीमेंट करना नहीं आता है तो आप लोग जस्ट कंट्रोल और पीरियड की दबाइए और ये मेथड जो है वो अपने आप ही बन जाएगा। अब आप लोगों को इस मेथड में क्या लिखना है, देखिए ये कोड जो है वो मैंने लिखा है और इसमें मैंने क्या लिखा है, मेल मैसेज क्लास होती है, mail message dot from, from किससे होना है, मेरी आईडी से आप लोगों की जो भी ईमेल करेगा, जो भी ईमेल एंटर करेगा, रजिस्टर करेगा, मेरी आईडी से उसकी मेल पर मेल चला जाना चाहिए, कंफर्मेशन लिंक चला जाना चाहिए, ठीक है। तो मेरी आईडी से जाएगा तो होस्ट क्या होगा, मेरा ही होगा, यानी कि आउटलुक डॉट कॉम। और ये यूज़र नेम एंड पासवर्ड आप लोग जो है यहाँ पर आप, आप अपनी ईमेल आईडी यूज़ कीजिएगा, यूज़र नेम आप लोग अपना यही यूज़ कीजिएगा, पासवर्ड आप लोग डाल दीजिएगा। और यहाँ पर देखिए ये नेटवर्क क्रेडेंशियल्स है, यहाँ पर देखिए जो अगले का है, जो डॉट टू ऐड है, वो यहाँ पर आप लोगों को यही जो है वो पास हो जाएगा। अब देखिए कोई भी रजिस्टर करेगा तो वो कहाँ पर आएगा, इसको कॉल करेगा। अब ये जो है वो किसको कॉल कर लेगी, ये कल कॉल कॉल कर लेगी इस क्लास को, तो ये मेल जो है वो चला जाएगा सक्सेसफुली। अब इसको कॉल कैसे होगा, ये होगा आप लोगों को यहाँ से करना होगा। Startup dot C S file में जाइए और यहाँ पर आप लोग जो है डिपेंडेंसी जो इंजेक्शन जो है वो ऐड कर दीजिए। कैसे ऐड करना होगा आप लोगों को, ये यूज़ कीजिएगा service dot add transient property I email sender और सेंड मेल। जैसा ही आप लोग कर देंगे तो आप लोगों का जो कंफर्मेशन मैसेज है वो मेल पर चला जाएगा। और जब व्यक्ति वहाँ पर उस पर क्लिक करेगा, क्लिक करते ही क्या होगा मैं बता देता हूँ आप लोगों को। क्लिक करते ही जो बाय डिफ़ॉल्ट जब भी रजिस्टर होगा और मेल उसके मेल पर चला जाएगा, तब तक क्या होगा, तब तक का आप लोगों का एक फ्लैग वेरिएबल जो है इस मेल कंफर्म्ड जो है वो फॉल्स रहता है। लेकिन जैसे ही आप लोग उस पर क्लिक करते हैं और मेल को कंफर्म करते हैं तो वो आप लोगों का क्या हो जाता है, ट्रू हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर मैं व्यू डाटा दिखाता हूँ A S P net users का। तो यहाँ पर देखिए ईमेल कंफर्म्ड जो है फॉल्स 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 है, इसका मतलब किसी का भी मेल जो है वो कंफर्म्ड नहीं हुआ है। कंफर्म होते ही यहाँ पर क्या आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा। तो जैसे ही अगला कोई भी उस लिंक पर क्लिक करेगा तो वो कहाँ पर जाएगा वो मैं बता देता हूँ, वो जाएगा इस पर। ये जो है call back URL account folder और उसमें कंफर्म ईमेल पेज पर वो चला जाएगा। तो हम लोग अकाउंट में ईमेल कंफर्म पर चलते हैं, अकाउंट फोल्डर है आपके पास और ईमेल कंफर्म यानी कि ई पर चलते हैं, एक्सटर्नल आ, फिर से चलते हैं कंफर्म ईमेल, कंफर्म ईमेल पर चलते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ये टेम्परेरी जो है इन्होंने पेज जो है वो डिज़ाइन कर रखा है।
कंफर्म ईमेल का। ये यहाँ पर है पार्शियल स्टेटस मैसेज, ये जो है ना स्टेटस मैसेज, ये इसमें कॉल होता है पार्शियल नेम। तो हम लोग पार्शियल स्टेटस जो मैसेज है उसी पर चलते हैं। मॉडल है, मॉडल डॉट स्टेटस मैसेज जो है वो कंफर्म ईमेल पर है। स्टेटस मैसेज, ये देखिए स्टेटस मैसेज, स्टेटस मैसेज में क्या लिखा हुआ है, स्टेटस मैसेज में ये लिखा हुआ है। हम लोग इसका गेट जो सेक्शन है वो कॉल करके देख लेते हैं। इसी के अंदर आप, आप लोगों का गेट कॉल मिल जाएगा आप लोगों को। ये देखिए confirm email dot C S file, confirm email के अंदर आप लोगों का क्या है, आप लोगों का जो मैसेज है वो जो है वो ट्रू हो जाएगा। जैसे ही आप लोग कंफर्म ईमेल करेंगे तो ये मैसेज जो है वो ट्रू हो जाएगा। और ट्रू होने के बाद में आप लोगों का स्टेटस मैसेज क्या जाएगा, thank you for your confirming email, ये वाला आ जाएगा। क्योंकि आप लोगों ने इसको क्या कर दिया, देखिए उस यूज़र के लिए क्या आ जाएगा, await user manager dot confirm email async user और कोड, वो जो कोड है वो दोनों मैच हो जाएंगे यूज़र के साथ, और रिजल्ट में क्या आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा। और स्टेटस मैसेज जो है वो क्या आ जाएगा, रिजल्ट डॉट सक्सीड। अगर ट्रू होगा तो यह आपके पास आ जाएगा thank you for confirming your email. तो आप लोगों को कुछ नहीं करना, सिंपल सा आप लोगों को क्या करना है मैं बता देता हूँ। आप लोगों को ये तैयार करनी है एक फाइल, कौन सी फाइल, मॉडल फोल्डर के अंदर ये सेंड ईमेल ये करनी है। ये करने के बाद आप लोग क्या करें, आप लोग जाएं स्टार्टअप डॉट सी एस फाइल में और ये ऐड कर दें। जैसे ही आप लोग ये ऐड करेंगे वो अपने आप ही उसको कॉल कर लेगा और अपने आप ही वो जाए, आप लोगों का मेल कंफर्मेशन के लिए लिंक चला जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए video के साथ। धन्यवाद।